वेलकम इने के स्टाड़ी 1024 और इससे पहले मैंने इस चैप्टर की जितनी वीडियो बनाई है उनसे अभी का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल दाएगा या फिर यहाँ पर जो आई बटन होता है यहाँ से आप उनको देख सकते हैं तो शुरू करते हैं question number 3 से इस question में हमसे पूछा गया है the squares of which of following would be odd number मतलब जो भी हमें numbers given है इन में से किन numbers का square जो है वो odd होगा यह हमें बताना है तो देखिए इस question को करने के लिए आपको सरीफ एक बात पता होनी चीए कि odd numbers का square odd number होता है और even number का square एक even number होता है तो मैंने आप लिखा we know that the squares of odd number is odd and squares of even number is even ठीक है मतलब हमें क्या करना है पहले हमें पता लगाने कि number odd है even है अगर number odd है तो उसका square भी odd होगा और अगर number even है तो उसका square भी even होगा तो देखिए आपको odd यह even पहचानना आता होगा फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि odd number की पहचान क्या होती है कि जो उनक 3579 इन में से कोई एक होता है और जो even number होते हैं उनके unit place पे 0246 या 8 इन में से कोई एक digit आता है ठीक है तो अगर मैं आपे बात करूँ पहले part की ठीक है पहले part में क्या दिया हो है 431 तो यहाँ पे आप देख सकते है उसका unit place हो कितना है 1 है तो मैं कहा सकता हूं कि 431 है वो ए 21 would be odd ठीक है क्योंकि जो यह number है यह एक odd number है इसलिए इसका square भी क्या होगा odd number होगा ठीक है इसी तरह हम बात करते हैं इसके second part कि जो second part है इसमें में क्या number दिया हुए 2826 तो यहाँ पर जो इसका unit place हो कितना है वो 6 है तो हम कह सकते हैं कि यह जो number है क्या यह even number है तो मैं कह सकत 26 would be would be even ठीक है यहाँ पर बी भी आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर यह odd number था तो इसका square जो था वो भी odd आया और यहाँ पर अगर यह even number है तो जो इसका square आएगा वो भी क्या होगा even number होगा इसी तरह से अगर मैं बात करूं third part की तो third part में कितना दिया हुए 7779 ठीक है आप जानते हों कि जो 7779 है यह कैसा number है यह odd number है ठीक है तो हम कहा सकते हैं इसलिए जो square होगा ठीक है square of 7779 यह क्या होगा यह भी एक odd number होगा ठीक है मैं पूरा नहीं लिख रहा है मैं एरो से बना के लिख दिया है जैसे मैंने ऊपर लिखा है ऐसे आप यहाँ पर लिख लेना आपको समझ में आ गया होगा कैसे लिखना है इसलिए मैंने आप बस एरो बना दिया टाइम बचाने के लिए ठीक है इसी तरह जो इसका चौथा पार यहां पर कितना है हमारे पास 82004 यहां पर यूनिट पेस कितना है 4 तो हम कह सकते हैं कि जो यह number होगा यह हम से बोला गए observe the pattern and find the missing digits बतलब यहां पर हमें pattern को observe करना है और फिर जो digit missing है वहाँ पर उनको find out करना है तो यहां पर पहले part में दिया हुआ 11 का square is equal to 121 तो यहां पर अगर आप खास बात देखोगे तो यहां पर 1 दो बार आया है ठीक है न 11 में 1 कितनी बार यूज हुआ है तो यहां पर एक बार 1 दूसरी बार 1 तो दो बार यूज हुआ है तो हम यहां पर क्या करेंगे एक से लेके 2 तक जाएंगे 1,2 और फिर पीछे आजाएंगे 1 पे इसी तरह से यहां पर देखो 101 का square है तो यहां पर 101 में 1 फिर से दो बार यूज हुआ है ठीक है तो हम क्या कर आगे भी follow हुआ है, यहाँ पर कितना है? 10001, यहाँ पर 1 और 1 के बीच में 2 0 हैं, और 1 कितनी बार यूज हुआ है? 2 बार, तो यहाँ से हम 1 से लेके 2 पर जाएंगे, फिर पीछ आजाएंगे 1 पर, और क्योंकि यहाँ पर 1 और 1 के बीच में 2 0 थे, तो हर बार हम बीच में क्या करेंगे? 2 2 0 लगा देंगे ठीक है? तो आपको pattern समझ में आगया होगा, तो अब इसका answer आप fill कर सकते हो, कैसे करोगे? देखो, यहाँ पर 1 और 1, यानि कि 2 बार 1 आया है तो 1 से लेके हम 2 तक जाएंगे, जो 2 3 4, ठीक है? इसी तरह से यहाँ पर देखो 1 और 1 है, ठीक है? दो बार 1 आया तो हम 1 से लेके 2 पे जाएंगे और 2 से पीछे फिर 1 पे आ जाएंगे लेकिन इस बार बीच में कितने 0 आएंगे? यहाँ पर देखो, 1 2 3 4 5 6, तो यहाँ पर हम 6 6 0 लगाएंगे, 1 2 3 4 5 6, इसी तरह से यहाँ पर 1 2 3 4 5 6, ठीक है? तो इस तरह से इसको फिल करना था, उमीद आपको एक कोशन समने आ गया होगा, आप बात करते हैं आप देखें, जो कोशन नंबर 5 है, बिल्कुल कोशन नंबर 4 जैसा है, यहाँ पर हमसे बोला गया है, observe the pattern and supply missing number मतलब हमें pattern को observe करना है, और जो number missing है, उसको fill करना है पिछले कोशन में किया था? कुछ digits miss थे, यहाँ पर क्या है? पूरा का पूरा number ही missing है तो यहाँ पर हम देखें, तो यहाँ पर 11 का square कितना आया? 121 तो मतलब अगर 1 यहाँ पर 2 बार आया है, तो हम 1 से लेके 2 पे गए, फिर पीछे आ गए 1 पे यहाँ पर 101 का square है, तो यहाँ पर भी 1 दो बार आया है, तो हम 1 से लेके 2 पे गए और पीछे आ गए क्योंकि बीच में 1-0 था तो हमने बीच में 1-1-0 यहां पे लगा दिया इसी तरह से यहां पे देखो 1-3 बार आया है ठीक है ना 1-1 बार 1 दूसरी बार 1 और 30 बार 1 तो हम क्या करेंगे हम 1 से लेके 3 तक जाएंगे ठीक है क्या करेंगे बीच में 1-1-0 था तो यहां पे बीच में 1-1-0 लगा देंगे इसी तरह से यहां पर अगर आप देखो तो यहां पर एक बार दूसरी बार तीसरी बार चौती बार चार बार 1 आया है तो हम क्या करेंगे पहले असे लेके 4 तक यानिकी एक, दो, तीन, चार उसके बाद हम पीछा जाएंगे जैसे यहां पर चार के पहले तीन आया है तो तीन, तीन के पहले दो, ठीक है और दो के पहले एक, और क्यूंकि यहां बीच में एक, एक, जीरो था, तो हम क्या करेंगे बीच में एक, एक, जीरो पर यह आया हुगा तो यह भी असान है यहां पर आप देखो कहां तक गए है एक दो तीन चार पांच तक गए है ठीक है न पांच के बाद तो यहां पर उल्टा हो गया फिर पांच के पहले चार तीन दो एक मतलब बढ़ता हुआ कहां तक गया maximum नंबर देखो क्या है यहां प और क्योंकि बीच में 1-1-0 है तो यहां हम बीच में क्या करेंगे 1-1-0 लगा देंगे मतलब इसका इसक्तुर्ण जो है वो यह आएगा क्योंकि फिर से बोल रहा हूं क्योंकि यहां पर 5 तक गया बढ़ता हुआ उसके बाद कम हो गया तो यहां पर हम 5 बार 1 लिखेंगे और बीच में 0 लगा देंगे क्योंकि यहां पर बीच में 1-1-0 है तो अमीद आपको इस सारे questions में आया होंगे मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई